हेलो फ्रेंड, नमस्ते। तो आप सभी का हमारे RV ब्लॉग में स्वागत है। तो देख सकते हैं आप लोग कि जो मैं ले रखी हूँ, ये है अरबी। अरबी छोटी वाली है। आज मैं ऐसी रेसिपी बताऊँगी, ऐसे मतलब बनाने का तरीका बताऊँगी अरबी की सब्ज़ी को कि जो नहीं खाते वो भी खाना शुरू कर देंगे। एक बार इस तरह से बनाकर खाएँगे तो यकीन मानिए कि आप हमेशा इस रेसिपी को, इस सब्ज़ी को याद करेंगे कि हाँ बहुत बढ़िया तरीका, बहुत ही अच्छी रेसिपी है इसकी। तो अरबी जिस जिसको नहीं पसंद है वो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको नहीं पसंद थी। लेकिन फिर भी अगर मेरी बताई हुई रेसिपी आप लोग आजमाएँगे, बनाएँगे अपने घर में तो पक्का है, यकीन है मुझे कि आप लोग सब्ज़ी मतलब जब भी आप लाएँगे, मार्केट जाएँगे सब्ज़ी लेने के लिए, ये अरबी ज़रूर लेकर आएँगे और सब्ज़ी बनाकर ज़रूर खाएँगे अपने घर पे। तो देख सकते हैं ये छोटे वाला अरबी लाई थी मैं, जो कि लाई थी इसे मैं 500 ग्राम, लेकिन छिलका उलका हटाने के बाद में मुझे लगता है कि तीन, साढ़े तीन सौ ग्राम बचा होगा। उबाल के उसके बाद में इसका छिलका हटा के कुछ समय के लिए रख दी थी फ्रिज में ठंडा होने के लिए। उसके बाद में देख सकते हैं आप लोग कि ये मैं फ्राई कर रही हूँ। तो आप लोग हमेशा छोटा अरबी ख़रीदने की कोशिश करिए, जो बड़ा वाला अरबी होता है ना, वो उसमें वो स्वाद भी नहीं होता है और वो बनाने का अलग ही तरीका होता है, उसे अलग तरीके से बनता है और जो मैं ये छोटा वाला लाई हूँ, इसे अलग तरीके से बनाती हूँ। तो देख सकते हैं आप लोग, मैं सबसे पहले इसे फ्राई कर रही हूँ। जो इसमें थोड़ा लिजलियापन होता है ना, वो सब निकल जाएगा और बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बन के तैयार होगा। तो मैं आप सबको दिखाती हूँ कि मैं अरबी की सब्ज़ी कैसे बनाती हूँ। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देख सकते हैं आप लोग कि मैंने जो फ्राई की थी वो मतलब तल के रख ली हूँ, ये मेरा अरबी है। उसके बाद में दोबारा फिर मैं गैस जला दी हूँ और इसके अंदर डालूँगी सरसों का तेल। तो सरसों का तेल इसमें डाल दी हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए। मैं इसी कढ़ाई में सब्ज़ी भी बनाऊँगी जिसमें मैंने फ्राई की। सबसे पहले मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोबारा फिर कह रही हूँ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले मैंने डाला मेथी दाना, उसके बाद में सौंफ, अजवाइन, उसके बाद में जीरा। क्योंकि जब भी हम बनाते हैं अरबी की सब्ज़ी, हमें अजवाइन ज़रूर डालनी चाहिए। वैसे तो स्वाद के हिसाब से आप कुछ भी मसाला डालिए। वैसे मैंने पाँचों चारों चीज़ें डाल दी हूँ, अजवाइन, सौंफ, जीरा और मेथी। उसके बाद में अदरक लहसुन बिल्कुल कूट दी हूँ बारीक करके, उसके बाद में उसे डाल दी हूँ। सबसे पहले अदरक लहसुन डाली हूँ, उसे थोड़ी सी देर भुनने के बाद में मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल पतला पतला करके ऐसे ही कट कर ली हूँ और तीन से चार हरी मिर्च काट ली हूँ, चीर ली हूँ बीच में से, उसे डाल दी हूँ। अब इसे मैं अच्छे से भूनूँगी। तब तक के लिए आप लोग मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा और ढेर सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए। इसी तरह से आप सबका प्यार और सपोर्ट मिलता रहेगा तो आप लोग समझ सकते हैं कि मैं हर दिन हर टाइम अच्छा अच्छा ब्लॉग वीडियो आप सब तक पहुँचाती रहूँगी और आप सबको देखने को मिलेगा। मुझे भी खुशी होती है कि जो मैं अपने घर में बनाऊँ, खाऊँ, वो आप सब तक वीडियो पहुँचनी चाहिए, आप सबको देखनी चाहिए और आप सबको कुछ इससे सीखनी चाहिए। तो देख सकते हैं आप लोग कि इधर मेरा मतलब जब तक प्याज और हरी मिर्च अच्छे से लाल नहीं हो जाता तब तक मैं इधर बाकी की तैयारी कर रही हूँ। तो हम इसे खाएँगे रोटी के साथ। आप लोग इसे जो मैं सब्ज़ी बताऊँगी ना, इसे दाल चावल से भी खाएँगे तब भी बहुत अच्छा लगेगा। इसमें मैंने दो टमाटर काट ली हूँ बड़े बड़े में थोड़ा, बिल्कुल बारीक नहीं करी थी। और उसके बाद टमाटर डालने के बाद में एक चम्मच इसमें नमक डाली हूँ। आधा आधा करके दो बार डाली हूँ, लेकिन एक ही चम्मच नमक है वो, नमक स्वाद अनुसार। अब इसे मैं कुछ समय के लिए ढक के रखूँगी कि टमाटर अच्छे से गल जाए, क्योंकि टमाटर गलाना है मुझे। तो देख सकते हैं आप लोग, इसे बीच बीच में चला दे रही हूँ। और उसके बाद में जो मैंने अरबी फ्राई करके रखी थी, मैं वो सारा इसके अंदर डाल दी। तो ये जो छोटा वाला अरबी होता है ना, ये खाने में बहुत ही बढ़िया होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें मसाले में क्या क्या डलेगा मैं आप सबको दिखाती हूँ और बताती भी हूँ। तो आप लोगों का मेरा वीडियो कैसा लगता है मुझे ज़रूर बताइएगा, कमेंट करके ढेर सारा प्यार दीजिएगा। इसमें हल्दी डाली हूँ आधा चम्मच आधा चम्मच गरम मसाला और डिब्बे में, मसाला वाले डिब्बे में लाल मिर्च उतना ही था जितना मुझे डालना था मतलब एक चम्मच ही था। तो मैंने वो सारा मिर्च इसके अंदर डाल दी। लाल कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत बढ़िया आता है। बारीक कटी हुई धनिया डाल दी हूँ। तो आप सबको मेरी ये सब्ज़ी कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह से प्यार सपोर्ट देते रहना, अपना आशीर्वाद देना। जो भी वीडियो बनाऊँ, जो भी ब्लॉग बनाऊँ, मैं आप सब तक जल्द से जल्द पहुँचाऊँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग मेरे वीडियो को कमेंट में बताते हैं, प्यारा सा कमेंट करते हैं और ढेर सारा अपना प्यार देते हैं। इसी तरह से हमेशा देते रहना साथ और प्यार, ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ और आगे जाके मैं आप सबका भी बता सकूँ कि हाँ आप लोगों ने मेरा कितना साथ दिया और सपोर्ट किया। आज जो भी हूँ मैं आप सबके वजह से हूँ। आप लोग मेरे बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यार सपोर्ट देते हैं। तो सब्ज़ी कुछ इस तरह से बन के तैयार हुआ है। तो आज की मेरी अरबी की सब्ज़ी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताइएगा। इसे आप दाल चावल से खाइए या रोटी सब्ज़ी से खाइए। थोड़ी सी हींग डाल दी हूँ क्योंकि ये वादी होती है अरबी, इसे पाचन के लिए सही रहेगा। आज देख लीजिए अरबी की सब्ज़ी कैसी लगी है मुझे बताइएगा कमेंट।